नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का RIMC maths की कॉन्सेप्ट सीरीज में। आज है Day 9 और आज भी हम लोग LCM और HCF से रिलेटेड ही कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखने वाले हैं। आज एक स्पेसिफिक रूल है, okay, which is related to LCM। पहले हम LCM से रिलेटेड रूल्स देखेंगे दो, और दो HCF से रिलेटेड देखेंगे। ये क्वेश्चंस एग्जाम्स में बहुत आते हैं। एक एग्जाम्पल भी देखेंगे हम लोग इससे रिलेटेड। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आपको लीस्ट नंबर कैलकुलेट करना हो, देखिए लीस्ट नंबर का मतलब है हम कहीं ना कहीं LCM की अप्रोच यहाँ पर लगाने वाले हैं, which when divided by X Y Z, तीन डिवाइजर्स आपको दिए हैं, ओके, तीन डिवाइजर्स आपको दिए हैं एक्स वाई और जेड, और साथ ही साथ लीव्स द रिमाइंडर, और आपको रिमाइंडर भी दिए हैं। I hope आपको डिवाइजर और रिमाइंडर के बारे में मालूम होगा। रिमाइंडर दिए हैं आपको ए बी और सी। ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इस तरीके से डिवाइड करूं, टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर वन, तो ये तो है रिमाइंडर, ओके, आप सभी को डिवीजन आता ही है। ये है क्वोशंट, ये है डिवाइजर, this is divisor, ठीक है, जिसे हम लिखते हैं फाइव अपॉन टू, तो ये जो टू है वो डिवाइजर है। तो बेसिकली यहाँ पर एक्स वाई जेड डिवाइजर है और रिमाइंडर ए बी सी है। उस केस में आप कैसे वो लीस्ट नंबर को कैलकुलेट करोगे जो कि इन नंबर से डिवाइड भी होता है और ये रिमाइंडर भी छोड़ता है। देखिए ये जो केस है ना, ये बेसिकली डिवाइजर और रिमाइंडर वाले का डिफरेंस सेम वाला केस है। सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, लीस्ट नंबर पूछा तो आप LCM निकालेंगे। किसका LCM निकालेंगे? डिवाइजर्स का, x comma y comma z, ये आप LCM निकालेंगे। और इसको आप किससे माइनस करेंगे? P से। P क्या है? P है डिफरेंस डिवाइजर और रिमाइंडर्स का, और ये डिफरेंस सेम होगा, रिस्पेक्टिवली की बात कर रहा हूं मैं। सपोज देखिए यहां पर इस P की वैल्यू क्या होने वाली है? P की वैल्यू होने वाली है x minus a is equal to y minus b is equal to z minus c, ठीक है। अब ये क्वेश्चन करेंगे बेस्ड ऑन this concept तो आपको समझ में आ जाएगा। आप सिर्फ ये ध्यान रखना कि अगर आपको लीस्ट नंबर निकालना है जिसमें आपको तीन डिवाइजर्स और तीन रिमाइंडर्स दिए, या दो डिवाइजर्स और दो रिमाइंडर्स दिए, और डिवाइजर और रिमाइंडर का जो डिफरेंस है वो सेम है, तब आप इस लॉजिक को लगाएंगे। आप LCM कैलकुलेट करके डिवाइजर्स का माइनस पी करेंगे। P is nothing but the difference of divisors and remainder. एक छोटा सा क्वेश्चन देख लो, what is the least number which when divided by, देखिए ये डिवाइजर्स दिए हैं आपको, ठीक है, डिवाइजर्स दिए हैं गिवन में 15, 18 और 21, लीव्स द रिमाइंडर, और रिमाइंडर क्या दिए? रिमाइंडर दिया है 2, 5 और 8। अगर आप इनका डिफरेंस देखेंगे, डिफरेंस तो सबका डिफरेंस सेम है, 15 minus 2 13, 18 minus 5 13, 21 minus 8 13। Okay, so this is The case which we have already understood, ये वही केस है। तो इसमें आपने करना क्या है, इसमें आप सबसे पहले LCM निकालोगे। किसका LCM निकालोगे? डिवाइजर का, 15, 18 और 21 का LCM, और माइनस क्या करोगे, minus P, P is nothing but the difference, minus 13 करोगे। ओके, सो क्या LCM होगा, LCM फटाफट से निकाल लेते हैं, 15, 18 और 21 का। तो इट्स गोइंग टू बी थ्री फाइव ज़ा, थ्री सिक्स ज़ा, थ्री सेवन ज़ा, और बाकी तो five six seven as it is आ जाएगा। सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू और फोर्टी टू फाइव ज़ा टू वन जीरो और टू वन जीरो थ्री ज़ा, इट्स गोइंग टू बी सिक्स थर्टी। तो ये आ गया सिक्स थर्टी माइनस थर्टीन, तो आंसर आ जाएगा सिक्स हंड्रेड एंड सेवनटीन। ओके, तो 617 वो लीस्ट नंबर है जिसको आप 15, 18 और 21 से डिवाइड करोगे तो 2, 5 और 8 रिमाइंडर छोड़ेगा respectively. Okay, so I hope कि आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन जरूर देखना RIMC में, ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे गए। तो that's all for today, bye bye, see you soon, all the best and जय हिंद।